हेलो फ्रेंड्स, मैं अनीता स्वागत करती हूँ आपका anitasgalaxy में। ये इमली का पौधा है, इसको हमने कैसे उगाया है, ये कौन सी इमली का पौधा है और इसकी देखभाल कैसे करनी है, इस प्लांट के बारे में पूरी जानकारी दूंगी, तो वीडियो में आखिर तक बने रहिएगा। और यदि चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस आपको मिल सकें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये thaitemerind Plant है जिसको meethiimli भी बोलते हैं। ये प्लांट हमने घर पर ही तैयार किया और इसको हमने Pot में ग्रो किया। इसको घर पर कैसे तैयार करना है इसको भी वीडियो में आगे बताऊंगी। इसकी केयर कैसे करनी है अभी इस पर बात करते हैं। इस प्लांट को कम से कम सुबह की पाँच छः घंटे की धूप चाहिए, क्योंकि जितने भी फलों के प्लांट्स होते हैं उनको दिन भर की धूप ही अच्छी रहती है। यदि आपका प्लांट गमले में लगा है तो मई जून की जो बहुत तेज धूप होती है उससे इसको थोड़ा बचाना होगा। जब ये प्लांट छोटा था तो हमने इसको छोटे Pot में लगाया, उसके बाद हमने फिर इसको बड़ा Pot दिया, क्योंकि fruitingplant को बड़ा Pot ही देना होता है। इस प्लांट की पत्तियां दिन में तो पूरी तरह से खुली रहती हैं, लेकिन थोड़ा सा शाम होने पर इसकी पत्तियां बंद हो जाती हैं। ये इस प्लांट का नेचर है। किसी भी प्लांट की समय-समय पर गुड़ाई करते रहने से उस प्लांट की ग्रोथ बहुत अच्छी रहती है, क्योंकि गुड़ाई करने से उसकी जड़ों को एयरेशन मिल जाता है तो उससे वो और ज़्यादा अच्छे तरीके से फैलती हैं। और जितना जड़ें अच्छे तरीके से फैलेंगी प्लांट ऊपर भी उतना ही अच्छा ग्रो करेगा। हमने इस प्लांट की जब मिट्टी बनाई तो उसमें एक पार्ट गार्डन सॉइल, एक पार्ट कंपोस्ट और एक पार्ट सैंड का रखा। पानी इसमें तभी देना है जब इस तरह से इसकी मिट्टी सूख जाए, ऊपर की दो तीन इंच की लेयर जब सूखी हो। इसकी मिट्टी इस तरह की सॉफ्ट होनी चाहिए और पानी इसमें बिल्कुल नहीं रुकना चाहिए। ये एक हर्बल प्लांट है और इसमें बहुत सारी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज होती हैं जो हेल्थ के लिए बहुत अच्छी रहती हैं। खाद इस प्लांट को साल में दो बार देना चाहिए, जैसे हम बाकी सभी प्लांट्स में देते हैं फरवरी और सितंबर में, इसी तरह से इस प्लांट को भी खाद देना चाहिए। बीच-बीच में लिक्विड खाद दे सकते हैं। खाद के रूप में इसको कोई सा भी खाद दे सकते हैं, चाहे वर्मी कंपोस्ट हो, चाहे गोबर की खाद हो या कोई भी कंपोस्ट इसको दी जा सकती है। पेस्ट इस प्लांट पर लगते नहीं हैं और कभी लगे भी तो उसमें नीम ऑयल का स्प्रे इस पर किया जा सकता है। फलों और सब्जियों के पौधों पर हमेशा ऑर्गेनिक ही यूज़ करना चाहिए, चाहे उसमें खाद देना हो या पेस्टिसाइड देना हो। इमली के पौधे को बीज से भी उगा सकते हैं और कटिंग से भी इसको लगा सकते हैं, या फिर नर्सरी से एक ग्राफ्टेड प्लांट लेकर भी इसको घर में लगा सकते हैं। इसका बोनसाई बहुत अच्छा बनता है। यदि बोनसाई बनाना चाहते हैं तो सीड से उगे हुए प्लांट का बोनसाई बहुत ही अच्छा बनता है। सीड से उगे हुए प्लांट से प्लांट इसी तरह का बनता है जैसे बिल्कुल बड़े-बड़े जो पेड़ होते हैं उसी तरह की शेप वो ले लेता है। नीचे उसकी रूट्स बहुत बड़ी-बड़ी हो जाती हैं और स्टेम अच्छा मोटा हो जाता है और ऊपर पूरा अम्ब्रेला का शेप बन जाता है, तो वो बहुत ही खूबसूरत लगता है बोनसाई। बीज से उगाने के बाद प्लांट के साथ बहुत पेशेंस रखना होता है, क्योंकि वो बहुत धीरे-धीरे ही ग्रो करता है।
उसके बाद टाइम टू टाइम उसकी कटिंग, उसको शेप देना, चाहे वायर के साथ सहारे से शेप देना है या अब ऐसे ही शेप देना है, तो उसमें बहुत टाइम लग जाता है। इमली के प्लांट को यदि घना बनाना चाहते हैं तो इसको बहुत ज़्यादा लंबा ना होने दें, उसकी प्रूनिंग करते रहें। साल में दो बार इसकी प्रूनिंग की जा सकती है। ऊपर से प्रूनिंग कर देंगे तो उसमें नई नई ब्रांचेस बनेंगी और प्लांट बहुत बुशी बन जाएगा। इमली का प्लांट उगाने के लिए हमने meethiimli के बीजों को लिया और उसको पानी में भिगो दिया। पानी में ये दो दिन तक रखे रहे। इसके बाद इसका ऊपर का पल्प हटा दिया। इमली के बीजों को उगाने के लिए मार्च से अगस्त तक का समय बिल्कुल ठीक रहता है, क्योंकि बाहर के मौसम में बीज और कटिंग बहुत आसानी से उग जाते हैं और अगस्त तक का मौसम इसलिए कि इसके बीज को उगने में और उसके प्लांट को थोड़ा बड़ा होने का समय मिल जाएगा। उसके बाद सर्दी आ जाएगी। यदि हम सितंबर में इसके बीज लगाते हैं तो उसके प्लांट को बड़े होने का समय नहीं मिलेगा और उसकी जो छोटी-छोटी कोमल पत्तियां होंगी वो सर्दी के कारण ख़राब हो जाएंगी। इसके बीजों को हमने मिट्टी में एक इंच नीचे तक दबा दिया। उसके बाद इसमें भरकर पानी दिया, इतना पानी कि वो नीचे ड्रेनेज होल से बाहर निकल जाए। बीज को उगाने के लिए हमने सैंड के साथ में थोड़ी सी कोकोपीट भी मिक्स की है। अब इसको शेडी प्लेस पर रखेंगे और अगला पानी स्प्रे की मदद से तब देंगे जब इसकी मिट्टी हल्की सूखने लगेगी। इसमें मॉइस्चर बना रहे तभी बीजों का जर्मिनेशन होगा। बारह दिन के बाद का ये रिजल्ट है। इसमें एक छोटा सा प्लांट बन गया है। इसमें हमने तीन बीज लगाए थे, लेकिन इसमें एक ही अभी उगा है। सबसे बड़ा बीज होता है वो जल्दी जर्मिनेट होता है और जो छोटे बीज होते हैं वो टाइम लगाते हैं जर्मिनेट होने में। जो बाकी बीज हैं वो भी जर्मिनेट हो जाएंगे, क्योंकि बीजों को जर्मिनेट होने में दस दिन से एक महीने तक का समय लगता है। अब इसमें क्योंकि पतली पतली छोटी छोटी पत्तियां आ गई हैं तो अब इसको ऐसी जगह पर रख सकते हैं जहां सुबह सुबह की एक घंटे की धूप इस प्लांट को मिल सके। तो धूप से इस प्लांट की ग्रोथ और भी अच्छी और तेज़ी से होगी। इस तरह से जब ये प्लांट थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा तो इसको छोटे Pot में हम शिफ्ट कर सकते हैं, जिसमें पाँच छः इंच का Pot इसके लिए सफिशिएंट रहेगा। फ्रेंड्स, वीडियो यदि पसंद आई है तो इसको लाइक करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करिएगा, क्योंकि आपके लाइक करने से हमें मोटिवेशन मिलता है और हम आपके लिए नई-नई जानकारी ऐसे ही उपलब्ध कराते रहेंगे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। मिलते हैं ऐसी ही किसी नई जानकारी के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।